Hello student, welcome to Unique Coaching Centre. Dear student, जैसा मैंने आपको पिछले लेक्चर्स में मैंने बताया था कि जितने भी मैंने Inverse Trigonometric Functions के लेक्चर्स आपको प्रोवाइड किए हैं, तो डियर स्टूडेंट आप सबसे पहले आप उसको देख लीजिए, क्योंकि एनसीईआरटी के मैं क्वेश्चन आप कराऊंगा डियर स्टूडेंट, तो उसमें सबसे पहले आपको फॉर्मूले तो पता होने चाहिए। अगर डियर स्टूडेंट अगर आपको फॉर्मूले नहीं पता हैं तो आप क्वेश्चन कैसे लगाओगे? तो सबसे पहले आप उसको देख लीजिए, सभी लेक्चर्स आप अच्छे से देख लीजिए, तब ये एक्सरसाइज स्टार्ट करिएगा, ठीक है। नहीं तो आप सोचोगे सर पढ़ा क्या रहे हैं, आपको समझ में भी नहीं आएगा। तो डियर स्टूडेंट सबसे पहले आप सबसे पहले लेक्चर्स आप सभी देखिए, इसके बाद इस वीडियो को आप कंटिन्यू रखिएगा, क्लियर ना। तो डियर स्टूडेंट आज मैं जो टॉपिक स्टार्ट करूंगा हमारे पास में एनसीईआरटी एक्सरसाइज 2.2 का क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3 एंड 4 कराऊंगा, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट अगर आप हमारे चैनल्स पे नए हैं तो please like subscribe and share जरूर करें, ठीक है ना। तो डियर स्टूडेंट चलिए हम स्टार्ट करते हैं। हमारे पास में देखिए सबसे पहले मैं आपको क्वेश्चन कराता हूँ, क्वेश्चन नंबर 4, फिर 3, इसके बाद 2 एंड 1 कराऊंगा, क्लियर ना। तो डियर स्टूडेंट सबसे पहले देखिए इस क्वेश्चन में लिखा क्या है, जो भी क्वेश्चन दिया है हम उसको क्या करेंगे, प्रूव करेंगे। क्या करेंगे, प्रूव करेंगे। हमें क्या करना है, सिद्ध करना है कि हमारे पास में जो भी इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चंस दिए हुए हैं हम एलएचएस लेके चलेंगे, राइट हैंड साइड प्रूव कर देंगे, ठीक है ना। देखिए तो हमारे पास में सबसे पहले देखिए ये एलएचएस है, इसको देखिए एलएचएस बोलेंगे और ये क्या होगा, आरएचएस होगा। एलएचएस मतलब क्या होता है, लेफ्ट हैंड साइड, और आरएचएस मतलब क्या होता है, राइट हैंड साइड, यानी बायां पक्ष बराबर दायां पक्ष, क्लियर ना। तो सबसे पहले हम इसको प्रूव करते हैं। प्रूव कैसे होगा, हम सबसे पहले एलएचएस लेके चलेंगे, हो सकता आरएचएस आ जाए, या आप एलएचएस मत लिखिए, कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको लेके चलिए, उसको प्रूव करिए, ठीक है। तो देखिए हमारे पास में 2 tan inverse 1/2, इसके बाद प्लस tan inverse 1/7, ठीक है। मुझे करना क्या है प्रूव, tan inverse 31/17 prove करना है, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट्स देखिए हम आपको पिछले लेक्चर्स में मैंने बताया था कि हमारे पास में ये देखिए 2 tan inverse इसको एक्स मान सकते हैं ना, बोलो। आप देखिए मैं फॉर्मूला लिखते भी जा रहा हूँ, आप टेंशन मत लीजिएगा, मैंने आपको बताया प्रूफ करके। Two tan inverse equal to कितना होता है, मैं टेन इनवर्स के पद में लिखूंगा। मैंने तो दो फॉर्मूले और बताए थे, एक तो साइन इनवर्स के पद में था और एक कॉस इनवर्स के पद में था, लेकिन यहाँ मैं क्या अप्लाई करूँगा, टेन इनवर्स के पद में अप्लाई करूँगा। क्यों? क्योंकि जो मेरा आंसर आ रहा है वो टेन में आ रहा है। ये अगर साइन इनवर्स में आता, कॉस इनवर्स में आता तो मैं कन्वर्ट करते जाता, ठीक है ना। देखिए two tan inverse x equal to क्या होता है, tan inverse two x upon one minus x square. ये मैंने आपको प्रूविंग कराया हुआ है, आप बोल भी नहीं सकते हो कि सर आपने ये तो कराया नहीं है, ठीक है, मैंने कराया है। आप इसको सबसे पहले आप जाइए प्लेलिस्ट में Inverse Trigonometric Functions के नाम से एक फोल्डर पड़ा होगा, उसमें आप देखिए अच्छे से, ठीक है ना। देखिए अब मैं इसको लिखूंगा। देखिए यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा ईजिली तरीके से बताता हूँ कैसे सॉल्व करते हैं। देखिए यहाँ पे x है ना, x मतलब कितना, वन अपॉन टू है। अब इसमें आप रखते जाइए, जहाँ जहाँ x है वहाँ कितना चलेगा, वन अपॉन टू चलेगा, ठीक है। तो हमारे पास में वन माइनस कितना हो जाएगा, देख लीजिए डियर स्टूडेंट्स, हमारे पास में वन अपॉन टू का होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। आप इसका मल्टीप्लिकेशन कर लीजिए तो हमारे पास में क्या आ जाएगा, देख लीजिए, tan inverse tan inverse two upon two. चलिए भैया इसके बाद इसका वर्ग करोगे तो वन अपॉन फोर होगा, फोर का मल्टीप्लिकेशन वन में करेंगे तो फोर में से वन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारे पास थ्री अपॉन फोर बचेगा, थ्री अपॉन फोर। तो हमारे पास भैया ये साहब चले जाएंगे ऊपर और ये भैया नीचे, ठीक है ना। तो हमारे पास में क्या आ गया, tan inverse tan inverse two upon two, इसके बाद फोर अपॉन थ्री। चलो भैया काट दो, तो हमारे पास में क्या मिल गया, tan inverse four upon three. देखिए आप इसको चाहे अलग सॉल्व करो या एक साथ लेके चलो, बात तो एक ही चीज़ है। अब देखिए इतनी वैल्यू मैंने आपको अलग से क्यों सॉल्व कराया, इसका रीज़न है। आप इसको सबसे पहले आप सॉल्व कर लीजिए, इसके बाद इसके स्थान पे इसकी वैल्यू पुट कर दीजिए, या तो देखिए आप इसको लिखते जाओगे, इसे सॉल्व करते जाओगे और ये ऐड होता चला जाएगा। होगा कि नहीं बताओ, होगा ना। तो हम लोग लिख सकते हैं, बार बार वही चीज़ क्यों लिखोगे, आपका टाइम वेस्ट होगा। तो आप सिंगल पहले इसको सॉल्व कर लीजिए, इसके बाद इसकी वैल्यू पुट कर लीजिए, या मैंने बताया आप इसको दोनों को साथ में लेके चलिए, आपका क्वेश्चन प्रूव हो जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास में लेफ्ट हैंड साइड इसको मैंने सॉल्व किया तो कितना आ गया, फोर अपॉन थ्री, ठीक है। इसके बाद प्लस प्लस कितना tan inverse one upon seven, ठीक है। तो हमारे पास में अप्लाई करते हैं इसमें, देखिएगा। अब देखो, हाँ ये देखिए, अभी तो मैंने एक फॉर्मूला लगाया, अब देखो सेकंड फॉर्मूला लगने वाला है, याद होना चाहिए आपको कौन सा। देखिए हमारे पास में मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, याद करिए कौन सा होगा, टेन इनवर्स एक्स प्लस कितना टेन इनवर्स वाई। देखो ये एक्स मानेंगे, इसको वाई मानेंगे, ठीक है। तो देखिए हमारे पास में फॉर्मूला मैंने क्या बताया था, टेन इनवर्स, टेन इनवर्स कितना x plus y upon one minus x y. और मैंने आपको बताया था मैं जब क्वेश्चन कराऊंगा इसके बारे में आपको ज़रूर बताऊंगा। याद आया कुछ? अगर आपने देखा होगा तो याद तो ज़रूरी होगा, ठीक है। ये डियर स्टूडेंट ये इसका फॉर्मूला है, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए मैं x इंटू वाई का मीनिंग क्या है पहले आप इसको सीख लीजिए, ठीक है। क्योंकि कभी-कभी क्वेश्चन ऐसे आ जाते हैं, वहाँ पे बच्चे क्या होते हैं एरर कर देते हैं, क्वेश्चन गड़बड़ी कर जाते हैं, इसको चेक करते ही नहीं है। एक्स वाई एक से कम है कि ज़्यादा है कि नेगेटिव है, ठीक है। बताऊंगा वन बाय वन करके, ठीक ना। यहाँ पे जो आया बेटा x की इंटू वाई, एक्स की वैल्यू फोर अपॉन थ्री है, वाई की वैल्यू वन अपॉन सेवन है, तो फोर अपॉन कितना ट्वेंटी वन। अब आप एक चीज़ मुझे ये बताओ, मैंने जब x इंटू वाई किया तो ये जो वैल्यू है एक से कम है या ज़्यादा है, सोचो जल्दी से। फोर में इक्कीस का डिवाइड करोगे, बताओ एक से कम होगा ना, यानी ऊपर बड़ी छोटी संख्या नीचे बड़ी तो कम ही आएगा, तो कितना आ जाएगा बेटा, एक से कम है। तो जब एक से कम है तो ये फॉर्मूला अप्लाई होगा। क्लियर हुआ ना। तो डियर स्टूडेंट्स मैं अप्लाई करता हूँ, ठीक है। तो हमारे पास में टेन इनवर्स मैंने लिखा, टेन इनवर्स देखो x मतलब कितना four upon three plus y मतलब कितना one upon seven upon one minus x into y, four upon three into one upon seven, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट सबसे पहले आप इसको नोट करिए और मैं इधर साइड में रफ करूँगा, ठीक है। आप इसको नोट करना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है ना। तो डियर स्टूडेंट्स जैसा कि मैं आपसे बार-बार बोलता रहता हूँ कि अगर आप हमारे चैनल्स पे नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ आप लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिए, ठीक है। तो मैं इसको रब कर दूं, देखिए मैं लेफ्ट हैंड साइड लेके चल रहा हूँ, देखते हैं भैया आते हैं कि नहीं। Tan inverse thirty one upon seventeen, ठीक है। यहाँ सॉल्व करते हैं, ठीक है, देखते हैं हो जाएगा इतने में। तो हमारे पास में क्या चल रहा है, लेफ्ट हैंड साइड चल रहा है, आना लाना कितना है, tan inverse thirty one upon seventeen. Tan inverse मैंने लिखा, लो भैया सेवन का देखिए इसमें डिनोमिनेटर जो है मतलब हर की वैल्यू डिफरेंट डिफरेंट है, तो मैं इसका मल्टीप्लिकेशन ले करूँगा, या तो आप एलसीएम ले सकते हो। सेवन का आप फोर से मल्टीप्लिकेशन करिए, कितना आ जाएगा ट्वेंटी एट प्लस थ्री का वन से करिए थ्री आ जाएगा। चलो भैया थ्री का सेवन से कर लीजिए ट्वेंटी वन आ गया। चलो भैया इसके बाद थ्री का सेवन से पहले कर लीजिए, ऊपर नीचे कर लीजिए, फोर अपॉन ट्वेंटी वन आ जाएगा। ट्वेंटी वन का वन में मल्टीप्लिकेशन करिए, ट्वेंटी वन माइनस फोर वन जा फोर अपॉन ट्वेंटी वन। देखो डियर स्टूडेंट्स ये कट गया ना, तो हमारे पास में क्या आ गया बता दीजिए आप। Tan inverse twenty eight plus three add करेंगे थर्टी वन आएगा। ट्वेंटी वन में से फोर सब्ट्रैक्ट करेंगे सेवनटीन आएगा। देख लो आप, चेक कर लो, हमारे पास में लेफ्ट हैंड साइड लेके चले थे, राइट हैंड साइड आ गया। तो ऐसे क्वेश्चन को प्रूव करते हैं, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन को क्या करते हैं, प्रूव करते हैं। तो सिंपल है कि नहीं बताओ, बहुत सिंपल है ना। तो आप इसी प्रकार आप लगाइएगा क्वेश्चन, ठीक है, इससे इजी भी आएंगे क्वेश्चन, आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा। तो हमारे पास में क्वेश्चन नंबर फोर हो गया, आप इसको नोट करिएगा अच्छे से, ठीक है ना। अब मैं क्वेश्चन फोर को मैं रफ करूँगा, ठीक है ना। इसके बाद डियर स्टूडेंट्स मैं आपको क्वेश्चन नंबर कौन सा बता दूं, सेकंड यानी थर्ड। तो हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ हो गया। अब हम कौन सा बताएंगे आपको, थर्ड। ऐसे करके बताते हैं, थोड़ा सा स्पेस मिल जाएगा ना। तो देखिए हम इसको प्रूव करते हैं। चलो भैया लेफ्ट हैंड साइड अब आप लोग समझ गए होंगे। Left hand side tan inverse two upon eleven plus tan inverse seven upon twenty four. Clear. अब मैंने आपको बताया था ना, याद करो कौन सा फॉर्मूला लगेगा, बोलिए जल्दी से। टेन इनवर्स एक्स प्लस कितना, tan inverse y equal to क्या होता है, tan inverse tan inverse x plus y upon one minus x y. मैंने बताया था if x y less than one. आप इसको चेक करिएगा, इसका मल्टीप्लिकेशन करिएगा, ठीक है, क्योंकि ऊपर छोटा नंबर है और नीचे बड़ा नंबर है, चेक करने की ज़रूरत भी नहीं है। क्लियर ना।
तो आप इसको आंखें बंद करके लगाइएगा, ठीक। तो हमारे पास में अब डियर स्टूडेंट मैं फॉर्मूला लगाऊंगा। हमारे पास में टेन इनवर्स, हम सबसे पहले x प्लस वाई लिखेंगे। x की वैल्यू कितनी है आप बताइए, two upon eleven, two upon eleven मैंने लिखा, प्लस इसके बाद ये क्या है, सेवन अपॉन ट्वेंटी फोर, ठीक है, अपॉन वन माइनस अगेन वही लिखोगे x into y, two upon eleven into seven upon twenty four. अब इसमें करना क्या है, आपको कैलकुलेशन करना है। जैसे ही सॉल्व करोगे ये आ जाएगा अपने आप, अपने आप आएगा। देखिएगा मैंने क्या लिखा, टेन इनवर्स फोर्टी ट्वेंटी फोर का इसमें मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए तो फोर्टी एट आ जाएगा, और इसका इलेवन का सेवन से मल्टीप्लिकेशन करिए, सेवन सेवन आ जाएगा। चलो भैया अब इसका चलो इलेवन का फोर से मल्टीप्लाई करो, यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन का आपको सिखाना पड़ेगा क्या बताओ, आपको मल्टीप्लिकेशन कराना पड़ रहा है ना, बताइए भैया मल्टीप्लिकेशन करना, वन का मल्टीप्लिकेशन करो यार, ट्वेंटी फोर, फिर अगेन ट्वेंटी फोर आएगा, ठीक है, ये फोर आ गया, ये सिक्स आ गया, ये टू, मतलब हमारे पास में टू सिक्स फोर आएगा। इसका मल्टीप्लाई करेंगे टू सिक्स फोर, तो ये भी टू सिक्स फोर आएगा। तो डियर स्टूडेंट इसमें वन में मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए, two six four minus seven का टू से मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए, ये आ गया, क्लियर ना। इसके बाद टेन इनवर्स, देखिए मैंने मल्टीप्लिकेशन किया, नीचे तो आप लिखोगे ना टू सिक्सटी फोर, तो ये तो कैंसिल हो जाएगा। अब इसको आप ऐड करते जाइए कितना होगा, एट और सेवन को ऐड करेंगे तो फिफ्टीन होगा, वन कैरी होगा, सेवन एंड फोर इलेवन और प्लस वन कैरी जो था ट्वेल्व हो जाएगा अपॉन। अब इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करो जीरो, सिक्स में से वन फाइव, चलो भैया फिर कितना टू। अब देखिए अगर आपको वन ट्वेंटी फाइव का अगर टेबल आता हो तो आप एक बार में कट कर सकते हैं। वन ट्वेंटी फाइव वन जा वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी फाइव, इसके बाद वन ट्वेंटी फाइव टू जा टू फिफ्टी, ठीक है, टू फिफ्टी ये कट जाएगा डियर स्टूडेंट। तो हमारे पास में tan inverse one upon two आ गया, ये आपका राइट हैंड साइड हो गया। हुआ कि नहीं ये बताओ। देखिए ये सिंपल क्वेश्चन था ना, हमें सबसे पहले थ्री ही करना चाहिए था, ठीक है ना, लेकिन मैंने क्वेश्चन नंबर फोर उठा लिया। तो डियर स्टूडेंट कोई क्वेश्चन टफ नहीं है, आप कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के मैंने जितने भी फॉर्मूले आपको बताया है, अगर आपने अच्छे से प्रिपेयर किया तो एक भी क्वेश्चन नहीं बचेगा, मैं गारंटी देता हूँ, ठीक ना। तो सबसे पहले डियर स्टूडेंट मैंने आपको क्या बताया, क्वेश्चन नंबर फोर, इसके बाद मैंने क्वेश्चन नंबर थ्री बताया। अब आप देखिए क्वेश्चन नंबर वन, क्वेश्चन नंबर वन मैंने इसका प्रूविंग कराया था, इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू का भी मैंने प्रूविंग कराया हुआ था। मैंने कराया था कि नहीं, अगर आपने देखा होगा तो आप सबसे पहले जाइए इसको देखिए अच्छे से, ठीक है, क्योंकि मैं नहीं कराने वाला हूँ, क्योंकि मैंने ये क्वेश्चन मैंने प्रूविंग में मैंने करा दिया है। तो डियर स्टूडेंट आप सबसे पहले जाइए question number one and question number two, देखिए मैंने उसको कैसे कराया है। कुछ नहीं किया है मैंने, sine three sine inverse x equal to मैंने थीटा लेट किया था, एक्स इक्वल टू कितना आ गया था साइन थीटा। अब मैंने साइन थ्री थीटा का फॉर्मूला लिखा, sine three theta equal to कितना three sine theta minus four sine cube theta, आप अप्लाई कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। ऐसे ही मैंने कॉस का किया था, ठीक है, क्लियर हुआ ना। तो डियर स्टूडेंट्स अगर आप हमारे चैनल्स पे नए हैं तो please like subscribe and share ज़रूर करें। तो आज का लेक्चर हम यहीं पे फिनिश करेंगे। Thank you very much.